एक घने जंगल में चिड़िया रानी रहती थी। वो बहुत ही मेहनती थी। जंगल में उसने मिठाइयों की दुकान खोल रखी थी। वो सारा दिन दुकान में मिठाइयाँ बनाती और उनको बेचती। उसका व्यापार बहुत अच्छा चल रहा था। वो रात के समय अपने घोंसले में जाके अपने नन्हे मुन्ने बच्चों के साथ सो जाती। उसी जंगल में एक कौवा भी रहता था। वो बहुत ही आलसी और सुस्त था। वो कभी भी एक बात पे कायम ना रहता। कभी कुछ करने का सोचता तो कभी कुछ। रात को सोते वक्त वो सोचता कि सुबह ये काम करूँगा, मगर सुबह होते ही उसका इरादा बदल जाता।
और क्यों ना मैं सुबह से मछलियों का व्यापार शुरू कर दूं? यहाँ पास ही तो दरिया है, यहाँ से मछलियाँ पकड़ के बाजार में जाके बेच आऊँगा। ये काम तो अच्छा है, मुझे इससे बहुत मुनाफा होगा। बस सुबह उठ के मछलियाँ पकड़ने जाऊंगा।
मगर सुबह को उसकी कोई और ही सोच होती।
और मैं मछलियाँ कैसे पकड़ सकता हूँ? मेरे पास तो कोई कश्ती भी नहीं है। कश्ती बनाना किसी अजाब से कम नहीं, और मेरे पास तो इतने पैसे ही नहीं कि मैं बनी हुई कश्ती को खरीद सकूं। मेरा तो कोई दोस्त भी नहीं जो मुझे कहीं से कश्ती ला दे। अरे ना बाबा ना, ये मेरे बस की बात नहीं, ये व्यापार तो मैं नहीं कर सकता।
वो कभी भी एक बात पे टिक के नहीं रहता। एक दिन वो दाना लेने जा रहा होता है कि उसको चिड़िया रानी की दुकान नजर आती है और बहुत सारी मिठाइयाँ भी। वो तुरंत नीचे जाता है और चिड़िया रानी से कहता है,
अरे चिड़िया, क्या तुम इस दुकान की मालिक हो? ये इतनी सारी मिठाइयाँ कहाँ से लाती हो?
हाँ कौवे भैया, ये मेरी ही दुकान है। मैं मिठाइयों का व्यापार करती हूँ और ये सब मिठाइयाँ मैं खुद बनाती हूँ। आपको क्या खाना है कौवे भैया?
और मुझे कुछ नहीं खाना, मैं इधर तुम्हारी दुकान के साथ ही अपनी दुकान खोलने का सोच रहा हूँ। तुम्हें तो बहुत मुनाफा होता है, अब मैं भी यहाँ से मुनाफा कमाऊंगा।
चिड़िया रानी परेशान होके बोलती है, अरे कौवे भैया, इस जंगल में तो ये मेरी दुकान है, आप किसी और जंगल में जाके दुकान कर लो। इस जंगल में सब मुझसे चीजें लेते हैं, आपको यहाँ इतना मुनाफा नहीं होगा। कौवा गुस्से होके बोलता है,
अरे जब मैं इस जंगल का हूँ तो दुकान किसी और जंगल में क्यों करूँ? मैं तो यही दुकान लगाऊंगा और तुम देख लेना, सब मेरी ही चीजें लेंगे और मुझे बहुत मुनाफा होगा। खैर, अब तुम किसी और व्यापार के बारे में सोच लो। मेरा व्यापार शुरू होते ही तुम्हारा मुनाफा खत्म हो जाएगा।
ये कह के कौवा वहां से चला जाता है। चिड़िया रानी बेचारी उदास हो जाती है। तीन चार दिन में कौवा अपनी दुकान तैयार कर लेता है। पूरे जंगल में कौवे की दुकान की धूम मच जाती है।
अरे अरे, तुम लोगों ने सुना, बाजार में एक कौवे ने नई दुकान खोली है।
हाँ, मैंने तो ये भी सुना है कि वहाँ बहुत अच्छी अच्छी चीजें मिल रही हैं।
हाँ, फिर चलो आज कौवे की दुकान से भोजन करने चलते हैं।
हाँ हाँ चलो, मुझे तो बहुत भूख लगी है। सब परिंदे कौवे की दुकान पे चले जाते हैं।
अरे यहाँ से तो समोसे और गोलगप्पे मिल रहे हैं। आहा, आज तो बहुत मजा आने वाला है।
इतने सारे परिंदों को देख के कौवा बोलता है,
अरे तुम लोग एक साथ क्यों आ गए हो? तुम सब तो मेरा दिमाग खराब कर दोगे। मैं इतने सारे परिंदों को एक साथ चीजें कैसे दूं? तुम लोग आइंदा एक एक करके आना।
तभी तोता बोलता है,
अरे हम सब दोस्त हैं, इसीलिए हम साथ आए हैं। आप हमें समोसे और गोलगप्पे दे दो। और मैं इतने सारे समोसे और गोलगप्पे एक साथ नहीं बना सकता। तुम में से कुछ लोग शाम को आ जाना।
अरे हम थोड़ा इंतजार कर लेते हैं, तुम हमें जल्दी जल्दी बना दो।
और जब मैंने कह दिया मैं अभी बना के नहीं दे सकता, तुम लोगों को समझ क्यों नहीं आती? मैंने तुम्हें चीजें नहीं बेचनी, तुम लोग जाओ यहाँ से।
तमाम दोस्त उड़ के चिड़िया की दुकान पे चले जाते हैं। तभी चिड़िया उनसे पूछती है, अरे तुम लोग तो कौवे की दुकान पे गए थे, क्या तुम लोगों ने वहाँ भोजन नहीं किया?
अरे उसको तो बोलने की भी तमीज नहीं, हम आइंदा उसकी दुकान पे नहीं जाएंगे।
कौवे के गुस्से की वजह से धीरे धीरे तमाम परिंदों ने उसकी दुकान पे जाना छोड़ दिया। वो सारा दिन दुकान पे बैठा रहता, मगर कोई भी परिंदा उसकी दुकान पे ना जाता। उसका व्यापार अच्छा नहीं चल रहा था। इधर चिड़िया की दुकान पे सारा दिन रश लगा रहता। एक दिन कौवा अकेला बैठा होता है और चिड़िया रानी उसके पास जाती है और कहती है, अरे कौवे भैया, तुम इतने उदास क्यों बैठे हो? तुम्हें तो बहुत सारा मुनाफा हो रहा होगा।
और मेरी दुकान पे तो कोई भी नहीं आता।
अरे कौवे भैया, तुम किसी के साथ अच्छे से बात करोगे तो कोई आएगा ना। तुम सबसे इतने गुस्से में बात करते हो, मुझे लगता है अब तुम्हारी दुकान पे कोई नहीं आएगा। ये कहकर चिड़िया रानी वहां से चली जाती है और कौवा मुंह देखता रह जाता है। इस तरह उसे अपने किए की सजा मिल जाती है। प्यारे दोस्तों, अगर आपको हमारी ये कहानी पसंद आई तो हमारे चैनल Maza Tv Hindi Stories को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।